प्यारे विद्यार्थियों, आज हम राजा राम मोहन राय के बारे में विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। ये राजा राम मोहन राय का चित्र है और ये एक सती होती हुई औरत का चित्र है। राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय कौन थे? राजा राम मोहन राय एक प्रसिद्ध समाज सुधारक थे। राजा राम मोहन राय का जन्म कब हुआ? राजा राम मोहन राय का जन्म सत्रह सौ बहत्तर में हुआ। कहाँ पर हुआ? कलकत्ता में हुआ। ब्रह्म समाज की स्थापना कब की? ब्रह्म समाज की स्थापना सन अठारह सौ अट्ठाईस में की। राजा राम मोहन राय किन किन भाषाओं का ज्ञान रखते थे? राजा राम मोहन राय संस्कृत, फारसी और कई भारतीय एवं यूरोपीय भाषाओं के अच्छे जानकार थे। ब्रह्म समाज की स्थापना किस जगह पर की? ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने कलकत्ता में की। सती प्रथा जैसी कुप्रथा पर रोक लगाने के लिए सिफारिश इनके प्रयासों की वजह से हुई। सती प्रथा पर लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सन अठारह सौ उनतीस में रोक लगाई। सती प्रथा क्या थी? सती प्रथा, अगर किसी औरत का पति मर जाता था तो राजी या बिना राजी अपने पति के साथ उसे जिंदा जला दिया जाता था, जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है। राजा राम मोहन राय के ऊपर सती प्रथा का गहरा प्रभाव क्यों पड़ा? राजा राम मोहन राय इंग्लैंड में पढ़ रहे थे, तब उनके भाई का देहांत हो जाता है। जब उसके भाई का देहांत होता है तो उसकी पत्नी को उसके भाई के साथ जिंदा जला दिया जाता है। जब राजा राम मोहन राय को इस खबर का पता चलता है तो उसको बहुत दुख होता है और वह उसी दिन प्रतिज्ञा करता है कि मैं सती प्रथा को बंद करवाऊंगा और उनके प्रयासों सती प्रथा पर बैन लग सका। राजा राम मोहन राय देश में पश्चिमी शिक्षा के प्रचार एवं प्रसार करने और महिलाओं के लिए ज़्यादा समानता के पक्षधर थे। राजा राम मोहन राय का देहांत कब और कहाँ हुआ? राजा राम मोहन राय का देहांत ब्रिस्टल, इंग्लैंड में सन अठारह सौ तैंतीस में हुआ।